Welcome to pure cooking. चलिए आज बना लेंगे meethi ki bhaji और टमाटर का सालन। ये बहुत ही लाइट होता है स्टमक पे, तो अगर कोई पेशेंट हो जिनका ऑपरेशन वगैरह हुआ हो और कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो या फिर आप फंक्शन अटेंड करके पेट पर बहुत ही जुल्म कर चुके हैं, तो ये रेसिपी आपके लिए है। ये बहुत पेट को ठंडा करेगा और कॉन्स्टिपेशन को दूर करेगा और बहुत ही लाइट और कम मसालों से बनकर तैयार हुआ। जैसे मैंने कहा, आप ये ऑपरेशन के patients को भी रिकवर होने के टाइम पे दे सकते हैं और जो डिलीवरी वाली मॉम्स होती हैं उनको भी दे सकते हैं। बहुत ही लाइट सालन है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ऐसी रेसिपी आ रही थी कि कुछ लाइट और बुज़ुर्गों के लिए भी सालन बनाइए, तो उनके लिए ये सालन है। इसके लिए मैंने हाफ कप ऑयल गरम किया, इसमें ऐड करेंगे दो अनियन और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। और जैसे ही अनियन का कलर चेंज होगा हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। जैसे मैंने कहा ये बहुत ही लाइट सालन है, तो जब आपको बहुत ही हैवी लगे या फिर आप दावत वगैरह अटेंड करके आए हैं तो ये सालन आप ट्राई कीजिए, आपके पेट को बहुत ही आराम मिलेगा। अब ये देखिए जैसे ही प्याज का कलर गुलाबी हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे बस वन टीस्पून Ginger garlic का पेस्ट। ज़्यादा नहीं ऐड करना है Ginger garlic का पेस्ट। और ये सालन मैं कुकर में इसलिए बना रही हूँ कि बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। आप चाहे तो इसको कढ़ाई वगैरह में भी बना सकते हैं। और Ginger garlic paste डाल के भी हमने इसको अच्छे से भून लेना है। लाइट है इसका मतलब ये नहीं है कि ये टेस्टलेस है, ये बहुत ही टेस्टी सालन बनता है। इवन इसको आपके बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे, तो टिफ़िन वगैरह के लिए भी सुबह की जल्दी में आप इसको बना सकते हैं। हाफ टी स्पून उसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और नमक taste के हिसाब से two teaspoon red chilli powder add करेंगे, क्योंकि टमाटर हमने काफ़ी इसमें डालने हैं और meethi ki bhaji भी काफ़ी Red chilli powder absorb करता है, तो इसलिए two teaspoon red chilli powder हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। इस तरह से भून के बनाने से मसाले जो है सालन में बहुत ही अच्छा कलर आता है सालन का और टेस्टी भी होता है सालन। तो ये देखिए सारा मसाला मैंने अच्छे से अब भून लिया। अब इसमें ऐड करेंगे 300 ग्राम टमाटर, जिसे मैंने चार टुकड़ों में कट कर लिया है, क्योंकि हमें इसे प्रेशर कुक करना है, तो इसीलिए बस इतना ही मैंने इसको कट किया है। अब सारे मसालों को पहले हम टमाटरों पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी मैं यहाँ पे डेढ़ कप डाल रही हूँ, क्योंकि एक कप मुझे पानी तैयार सालन में चाहिए, तो आधा कप पकने में लग जाएगा। और पाँच छः विजिल के लिए हम इसको पका लेंगे और फिर जब प्रेशर रिलीज़ होगा इसको इस तरह से खोल कर भून लेंगे। अब हमने हाई करना है फ्लेम स्टोव की और अच्छे से भून लेना है टमाटरों को और प्याज को। इस तरह से भूनने से बहुत ही गाढ़ा सा सालन तैयार हो जाएगा। आप देखेंगे कि अगर आपके पास में बिल्कुल खाना बनाने का टाइम नहीं है तो उस दिन आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए। दस मिनट में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है और बहुत टेस्टी लगती है। जैसे ही आपने प्याज टमाटरों को अच्छे से भून लिया है, अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी बंच meethi ki bhaji की। ये बड़ी मेथी है, आप चाहे तो छोटी मेथी भी डाल सकते हैं, लेकिन बड़ी मेथी बहुत टेस्टी लगती है। तो इसको मैंने धो के meethi ki bhaji को चार पांच पानी से कट कर लिया है, ये इसमें ऐड करेंगे। और meethi ki bhaji डालने के बाद में इस तरह से बस ढक के पकाना है पाँच मिनट के लिए। प्रेशर कुक नहीं, प्रेशर कुक नहीं करना है सालन को।
और जैसे इसमें ऑयल रिलीज़ हो जाएगा, स्टोव की फ्लेम लो कर दीजिए और पाँच मिनट के लिए दम पर पका लीजिए। और लास्ट में हम इसमें थोड़ी सी कोथमीर और हरी मिर्ची ऐड करेंगे। और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार है। अगर आप पेशेंट्स के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्ची अवॉइड करिए। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार ये सालन लगता है। रोटी और चावल दोनों के साथ में आप इसको सर्व कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि कम मसालों से है तो टेस्टलेस है, ये बहुत ही टेस्टी सालन बनता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए ये meethi ki bhaji और टमाटर का सालन। तो सर्दियों में meethi ki bhaji काफ़ी ताज़ी ताज़ी आती है और बहुत अच्छी मिलती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए ये सालन। और रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करिए, वीडियो को शेयर करिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको ऐसी वेजिटेरियन रेसिपीज़ अच्छी लगती है। और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.